नमस्कार संस्कृत के प्रिय विद्यार्थियों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है magnet brains hindi medium पर। मैं पंकज तिवारी, जैसा कि मैंने आपसे वादा किया था कि मैं बहुत जल्द इसका दूसरा भाग लेकर के आऊंगा और आगे के संस्कारों के बारे में आपसे चर्चा करूंगा। तो संस्कारों की बात चल रही थी और संस्कारों को पढ़ना है। पहले जो हम लोगों ने संस्कार पहले पार्ट में पढ़े हैं, पहले पार्ट में उन्होंने बताया था कि संस्कार हमारे पांच प्रकार के होते हैं। पंचविधा संस्कारा, संस्कारों को पांच भागों में विभाजित किया गया था, ठीक है ना। तो उन्होंने बताया था कि जन्म से पूर्व हमारे तीन संस्कार होते हैं, फिर इसके बाद जन्म के बाद हमारे कितने संस्कार होते हैं, छह होते हैं शैशव अवस्था के। फिर इसके बाद शिक्षा के हमारे पांच संस्कार होते हैं, ठीक। फिर इसके बाद विवाह गृहस्थ जीवन का एक संस्कार होता है, एक मरणोपरा मरणोपरांत हमारा संस्कार होता है। तो ऐसे मिलाकर के हमारे षोडश संस्कार बतलाए गए थे। सात सोलह संस्कारों को हम लोगों ने पढ़ा। सोलह संस्कारों में उन्होंने बताया था कि जन्म से पूर्व तीन संस्कार होते हैं, गर्भाधान, पुंसवन, ठीक है ना, और सीमंतोप उपनयन। ये हमारे तीन संस्कार जन्म से पूर्व होते हैं। फिर जन्म के बाद शैशव अवस्था में छह संस्कार बतलाए थे। सबसे पहले उन्होंने बताया था कौन सा, जातकर्म संस्कार। जातकर्म के बाद बताया था नामकरण संस्कार, फिर बाहर निकलने का नामकरण और विनिक्रमण संस्कार, फिर इसके बाद चूड़ा संस्कार, अन्नप्राशन संस्कार, और फिर इसके बाद हम लोगों ने क्या किया था, पाठ को समाप्त कर दिया। तो इस प्रकार से उन्होंने छह संस्कार बतलाए थे। अब उस संस्कारों के बाद आगे के संस्कार लेकर के हम आए हैं, तो आप लोग हमारे साथ बने रहिएगा। कक्षा दसवीं संस्कृत बिहार बोर्ड भारतीय संस्कार षष्ठ पाठ अनुवाद भाग दो। चलिए, भारतीय संस्कृति के हम संस्कारों पर चर्चा कर रहे थे। हाँ, अब हम लोगों को शिक्षा के संस्कारों पर चलना है। पार्ट दो जो हमारा पैराग्राफ दूसरा था, उस दूसरे के बाद तीसरे नंबर का पैराग्राफ हमारा आया है। तीसरे नंबर के पैराग्राफ में हम कहां से कहां पढ़ेंगे देखें। लिखा हुआ है शिक्षा संस्कारेषु, क्या लिखा है बेटा, शिक्षा संस्कारेषु अक्षरा अक्षरांभ अक्षर आरंभ अक्षरारंभ उपनयम उपनयनम वेदारंभ केशांतः समावर्तनश्चेति संस्कारः प्राकल्पितः। मतलब शिक्षा के जो संस्कार हैं, शिक्षा के संस्कारों में पांच संस्कार उन्होंने बतलाए थे। तो शिक्षा के संस्कारों में तो पहले सबसे पहले तो ये जाने कि इसमें लिखा है शिक्षा संस्कारेषु, तो सप्तमी का बहुवचन लगा हुआ है। कैसे? संस्कारेषु, जैसे रामेषु वैसे शिक्षा संस्कारेषु लगा हुआ है कि नहीं, तो संस्कारेषु हो गया।
तो सप्तमी का बहुवचन हो गया संस्कारों में। देखें शिक्षा संस्कारों में अक्षरा आरंभ, अक्षरारंभ सबसे पहले उन्होंने कह दिया अक्षर का आरंभ। अक्षर का आरंभ, मुख से जो अक्षर का आरंभ होता है ना, ठीक, और अक्षर का आरंभ मतलब बोलना थोड़ा बहुत, अक्षरारंभ। और सबसे पहले अब हमें क्या है, अब अक्षर का ज्ञान देना उसको शिक्षा के क्षेत्र में, पढ़ाना लिखाना, पेन पकड़वाना, ठीक, ये अक्षर का आरंभ। फिर इसके बाद उपनयन संस्कार होना, फिर उसका उपनयन संस्कार करवाना चाहिए, उसको गुरुकुल में दाखिला देना चाहिए और उसकी पाटी पूजा वूजा करवा करके उसको विद्यालय जाने के लिए बोलना चाहिए। फिर वेद का आरंभ करवाना चाहिए, वेद का आरंभ करवाना चाहिए, उसको वेद आदि पढ़ाना चाहिए, ठीक। फिर इसके बाद केशांत, केशांत का मतलब केशों का अंत, जो उसकी बाल होते हैं ना केशों का, तो उसका मुंडन संस्कार, वही केशांत समावर्तनन चेति संस्कार प्रकल्पिता। और सभी ये संस्कार क्रमबद्ध तरीके से क्या होना चाहिए, संस्कार प्रकल्पित होने चाहिए। अक्षरा आरंभे अक्षर लेखनम, अब उन्होंने कहा जो अक्षर का आरंभ होता है उसमें क्या है, अक्षर लेखनम, अक्षरों को लिखना सिखाना चाहिए। अंक लेखनम च शिशु प्रारंभते, इस समय बालक, शिशु माने बालक क्या करता है, अक्षर को लिखने का और अंक लिखने का क्या करता है, प्रारंभ करता है। उपनयन संस्कारस्य अर्थः गुरुणा शिष्यस्य स्वगृह नयनम भवति। अर्थात उपनयन संस्कार का मतलब होता है कि उपनयन संस्कार का अर्थ होता है कि गुरु, गुरु शिष्य के स्वगृहे नयनम भवति, अर्थात गुरु, गुरु, गुरु शिष्य के, गुरु शिष्य के घर पर, घर पर नयनम भवति, क्या होते हैं, ले जाते हैं, ठीक, ले जाते हैं। तत्र शिष्या शिक्षण नियमानम पालयनम अध्ययनम करोति। गुरु, गुरु क्या करते हैं, शिष्य को घर ले जाते हैं, घर पर ले जाते हैं और शिष्य वहां पर, तत्र माने वहां शिष्य शिक्षा को ग्रहण करके और वहां के उनके पालनों को करके पालन का अध्ययन करता है, जो वहां के नियम होते हैं ना उनका अध्ययन करता है। ते नियमा ब्रह्मचर्य व्रते समाविष्टा, और वे नियम जो होते हैं वो ब्रह्मचर्य का पालन करवाते हैं, ब्रह्मचर्य से व्रत से समाविष्ट होते हैं, उसमें ब्रह्मचर्य का भी पालन होता है। प्राचीन काले, प्राचीन काल में शिष्या ब्रह्मचारी इति कथ्यते। प्राचीन काल में जो हमारे शिष्य होते थे सबको ब्रह्मचारी बोलते थे, क्योंकि ब्रह्मचर्य का भी पालन करवाया जाता था और उनको रखा जाता था वह गुरु गृहे, और गुरु के घर में एव शिष्या वेदारंभ करोति, और गुरु के घर में ही क्या करते थे, वेदों का आरंभ करते थे, सीखते थे, इसमें सीखते थे। वेदानाम महत्वम प्राचीन शिक्षायाम, वेदों का महत्व प्राचीन शिक्षा में उत्कृष्टम मन्यते। इसमें बहुत उत्कृष्ट माना जाता था, बहुत महत्वपूर्ण माना जाता था। केशांत संस्कारे गुरुगृहे एवं शिष्यस्य प्रथमम क्षौर कर्म भवति। बोले केशांत संस्कार का मतलब, केशांत संस्कार में जो केशांत संस्कार मैंने बताया, उस संस्कार में गुरु गृहे माने जो गुरु जी के घर पर ही ये शिष्य का प्रथम क्षौर संस्कार होता है। सबसे पहले उसका मुंडन संस्कार होता है, उसके बालों को, केशों को हटाया जाता है, ठीक, जिसे हम मुंडन संस्कार बोलते हैं। तो सबसे पहले कहाँ, गुरु के घर पर ही ये सब होता था, कर्म भवती होता था। अत्र गोदान मुख्यम कर्मम अस्ति, और इस समय गोदान करना सबसे बड़ा कर्म होता था। गोदान मतलब सबसे यहाँ गाय दी जाती थी दान में इस समय। कब? जब क्षौर कर्म होता था उस समय गाय दान में देनी पड़ती थी, ठीक है, गाय दान में देनी पड़ती थी। फिर इसके बाद उन्होंने क्या कहा, अब आगे देखें तो पहले तो नहीं देते थे गाय, पहले तो गाय जिंदा गाय देती थे और दूध देने वाली गाय देते थे, लेकिन आजकल ऐसा है कि अब चांदी की गाय दे देते हैं, पीतल की गाय दे देते हैं। कोई ये वाली गाय लेने को तैयार नहीं है, क्योंकि अब इन गायों को पालने में शर्म आती है। चाहे कुत्ते को पाल लेंगे पचास हजार की, लेकिन दस हजार की गाय नहीं पालेंगे, नहीं पाल सकते हैं, अब नहीं पाल सकते हैं, क्योंकि अब शर्म आने लगी। आजकल की भारतीय संस्कृति यही तो है, भारतीय संस्कार यही है कि क्या करते हैं, गायों को पालने में शर्म आती है और कुत्तों को पालने में शर्म नहीं आती है। कुत्ते तो पचास पचास हजार के ले आएंगे, लेकिन गाय दस हजार की भी नहीं ला पाएंगे। गाय के गोबर से बदबू आती है और कुत्ते के कुत्ते को उठा उठा करके उसके जो उसकी पॉटी होती है उसको उठा उठा करके फेंकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। ये भारतीय संस्कृति, बदलता हुआ भारत, बदल रहे हैं लोग, कहते हैं यही संस्कृति है, यही संस्कार है, लेकिन वास्तविकता संस्कार क्या है जो हमारी शिक्षा हमें देती है। भारत के संस्कार यही है कि गुरु परंपरा के आधार पर शिक्षा को ग्रहण करना सबसे बड़ा संस्कार होता है। चले देखें आगे क्या कह रहे हैं। अब इसमें थोड़ा सा आप ये देख लेंगे कौन सी विभक्ति लगी है, फिर आगे बढ़ते हैं। फिर लिखा है अक्षरारंभा, अक्षरारंभा में लगी हुई है प्रथमा का एक वचन, प्रथमा विभक्ति, जैसे रामः वैसे अक्षरारंभा, ठीक। फिर इसके उपनयनम, यहाँ उपनयनम में लगा हुआ है हमारा जैसे फलम वैसे उपनयनम। वेदारंभा में भी प्रथमा का एक वचन, इसमें भी प्रथमा का एक वचन। केशांतः, केशांतः केशों का अंत, तो इसमें भी हमारा प्रथमा का एक वचन लगा हुआ है। समावर्त, सम प्लस आवर्तनन चेति चा इति, सम उपसर्ग पूर्वक आवर्त शब्द से देखे चेति बना हुआ है, तो यहाँ गुण संधि भी है और यहाँ वर्तनम अलग हो जाएगा तो यहाँ अनुनासिक संधि भी। संस्कारा में प्रथमा का बहुवचन भी लगा हुआ है।
संस्काराः में प्रथमा का बहुवचन, जैसे रामः रामौ रामाः, संस्कारः संस्कारौ संस्काराः। प्रकल्पिता में प्रथमा का बहुवचन, आरक्ष अक्षरारंभे, अक्षर के आरंभ में, ठीक, अक्षरों के आरंभ में, तो अक्षर प्लस आरंभे, तो यहाँ दीर्घ संधि अक्षरारंभे, आ आ मिलकर के यहाँ दीर्घ संधि बना लेगा। फिर अक्षर लेखनम, फिर लिखा हुआ है अक्षर लेखनम, अंक लेखनम च माने और शिशु प्रथमा का एक वचन, जैसे गुरु वैसे ही शिशु, जैसे ही भानु वैसे ही साधु, वैसे ही शिशु, शिशु के रूप चलते हैं। प्रारभते, प्रारभते और प्रारभन्ते, तो ये कर्मवाच्य की क्रिया लगी हुई है। प्रारभते प्रारंभ करने के लिए, आरभते प्राउपसर्ग पूर्वक आरभते। उपनयन संस्कारस्य में षष्ठी विभक्ति का एक वचन लगा। उपनयन संस्कारस्य में षष्ठी का एक वचन लगा हुआ है। और अर्थ प्रथमा गुरुणा, गुरु गुरुम गुरुणा, गुरु के द्वारा, गुरु के द्वारा तृतीय विभक्ति, गुरु गुरुम गुरुणा, तृतीय विभक्ति का एक वचन लगा हुआ है, एक वचन। देखिए ऐसे बनेंगे रूप, गुरु गुरुम गुरुणा, गुरु गुरुम गुरुणा, गुरुवे गुरवे, गुरोः गुरोः गुरोः, गुरौ गुरु, सप्तमी में आ जाएगा गुरु, ऐसे आ गया कि नहीं आ गया? तो यहां देखो ये लिखा है गुरु, कैसे ये लिखा है गुरुणा तृतीय विभक्ति, ये बनेगा हमारा शिशु, तो शिशु प्रथमा में जैसे गुरु बना हुआ है वैसे ही बनेगा हमारा शिशु, ठीक। फिर देखें यहां पर शिष्यस्य में षष्ठी विभक्ति, जैसे रामस्य वैसे ही बनेगा हमारा शिष्यस्य, स्व माने स्वयं, गृहे में सप्तमी जैसे रामे वैसे ही बनेगा गृहे, सप्तमी का एक वचन। तो गृह में मतलब अपने घर में या घर पर, नयनम माने ले जाना, ले जाते थे, भवती माने ले जाते हुए वहां पर क्या है देखते थे, ना आंखों से देखते थे। और भवती भवतः भवंती, तत्र माने वहां, शिष्या में प्रथमा विभक्ति लगी हुई है। शिक्षा में नियमान द्वितीय, शिक्षा के नियमों को, शिक्षा के नियमों को, तो यहाँ द्वितीय विभक्ति का क्या लगा हुआ है बहुवचन। कौन सा लगा हुआ है? द्वितीय विभक्ति का बहुवचन लगा हुआ है। पालयन, यहाँ पर पालयन बना हुआ है, ठीक है ना, कहाँ पे बनेगा? पालयत पालयताम पालयन, ठीक बनेगा।
फिर यहां देखें अध्ययनम करोति, अध्ययन को करते हैं, ठीक, अध्ययन को करते हैं, अध्ययनम द्वितीय विभक्ति, अध्ययनम करोति, करोति कुरुतः कुर्वन्ति, करोति कुरुतः कुर्वन्ति, तो यहाँ ये लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का रूप है। ते माने वे, ये सह तौ ते, तो बहुवचनांत पद लगा, नियमाः प्रथमा का बहुवचन लगा हुआ है। ब्रह्मचर्य व्रते सप्तमी का एक वचन, ब्रह्मचर्य व्रते माने ब्रह्मचर्य व्रत में समाविष्टा माने क्या कर लेते हैं, शामिल करते हैं और कहते हैं यहाँ पर सब ब्रह्मचर्य के व्रत में रहेंगे। प्राचीन काले सप्तमी का एक वचन, रामे वैसे प्राचीन काले, तो प्राचीन काल में शिष्य माने शिष्य, प्राचीन काल में शिष्य ब्रह्मचारी इति कथ्यते, कथ्यते कथ्येते कथ्यन्ते, कथ्यन्ते कथ्येते, ये भी बन गया इसम थे, कथ्यते ब्रह्मचारी कहते थे। गुरु गृहे सप्तमी का एक, गुरु के घर पर एव शिष्य, ये शिष्य वेदारंभम वेदों के आर, वेदों के आरंभ को करते थे, ठीक, सह करते थे। वेदानाम षष्ठी विभक्ति का बहुवचन, महत्वम प्राचीन शिक्षणायाम शिक्षायाम, प्राचीन शिक्षायाम सप्तमी विभक्ति का एक वचन, जैसे रमायाम वैसे ही प्राचीन शिक्षायाम। उत्कृष्टम उत्कृष्ट को, उत्कृष्ट श्रेष्ठ मन्यते मन्येते मन्यन्ते, तो ये भी लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन करो, उत, मतलब उत्कृष्ट मानते थे। केशांतर संस्कारे, केशांत संस्कारे सप्तमी का एक वचन, केश धन अंत केशांत संस्कारे सप्तमी का एक वचन। गुरु ग्रहे तो गुरु के घर पर, तो सप्तमी का एक वचन। शिष्यस्य तो षष्ठी विभक्ति रामस्य प्रथमम माने प्रथम क्षौर कर्म, क्षौर कर्म का मतलब होता है जो बाल बाल निकाले जाते हैं ना जिससे, उस तरह, ठीक, उस तरह जो वो हमारे क्या होते हैं सैलून पर जाते हैं, छुरा छुरा, ठीक, उसी को बोलते हैं क्षौर कर्म भवती, बालों को हटाना, मुंडन संस्कार करवाना। अत्र माना वहां गोदान मुख्य कर्मम, और वहां पर गोदान का मुख्य कर्म होता है, दान करना, गोदान करना मुख्य कर्म होता है। समझ में आया? आगे देखें, अतः अतः साहित्य ग्रंथेषु, अतः साहित्य ग्रंथेषु सप्तमी विभक्ति का बहुवचन। अस्य नामांतरम, अस्य नामांतरम गोदान संस्कारोपि लभ्यते। समावर्त संस्कारस्योद्देश्यं शिष्यः शिष्यस्य गुरुगृहात् गृहस्थ जीवने प्रवेशः। शिक्षावसाने गुरुः शिष्यान् उपादिश्य उपदिश्य गृहं प्रेषयति। उपदेशेषु प्रायण जीवनस्य धर्माः प्रतिपाद्यन्ते यथा सत्यं वद धर्मं चर स्वाध्यायान्मनः प्रमदः इत्यादि।
देखें जरा उन्होंने क्या कहा है कि फिर साहित्य ग्रंथों में, साहित्य ग्रंथों में अस्य यह नामांतर गोदान संस्कार अपि लभ्यते, और साहित्य के ग्रंथों में इस गोदान संस्कार का क्या लाभ है वो सब वर्णित किया गया है। देखें इसमें षष्ठी का बहु, सप्तमी का बहुवचन, यहाँ षष्ठी लगी है, नाम नाम धन अंतर नामांतर, गोदान संस्कारोपि संस्कार प्लस अपि, यहाँ विसर्ग संधि हो गई है। यहाँ संस्कारोपि लभ्यते लभ्यते लभ्यन्ते, यहाँ हमारी कर्मवाचक की क्रिया बनी हुई है। फिर लिखा है समावर्त संस्कार संस्कारस्य उद्देश्यम, तो संस्कारस्य में षष्ठी विभक्ति, उद्देश्यम तो गुण संधि हो गई है, तो यहाँ पर सीधे संस्कारस्य उद्देश्यम, तो यहाँ गुण संधि हो गई है। ठीक, शिष्यस्य में षष्ठी विभक्ति का एक वचन लगा है। गुरु गृहात माने गुरु के घर से, फिर क्या कहते हैं समावर्त संस्कारों के उद्देश्य से शिष्य का गुरु गृह से, गुरु के घर से गृहस्थ जीवने, गृहस्थ जीवन में प्रवेश होता है, और वहीं से क्या है जब पढ़ लिख जाते हैं तो शिष्य का संस्कारों के उद्देश्य की प्राप्ति के बाद फिर क्या होता है, शिष्य के, शिष्य को, शिष्य को गुरु के घर से गृहस्थ जीवन में प्रवेश कराया जाता था, वहीं से उनको उनका विवाह संस्कार करवाया जाता था। और शिक्षा अवसाने माने शिक्षा के बाद में, तो सप्तमी का एक वचन, शिक्षा के बाद में गुरु माने गुरु ने शिष्यान माने शिष्यों, शिष्यों को उपादिश्य, उपदेश्य माने उपदेश देते हैं, और शिक्षा के बाद गुरु शिष्यों को उपदेश देते हैं गृहम प्रेषयति, घर भेजते समय क्या देते हैं, उपदेशेषु प्रायण जीवनस्य, बोले उपदेश है जीवन का, जीवन का पहला उपदेश प्रायः ये है कि धर्म प्रतिपाद्यन्ते, धर्म पर चलना। जीवन का सबसे पहला उपदेश है, बोले कि मैं आपको उपदेश दे रहा हूं, उपदेशों में देख लीजिए क्या है सबसे पहले, बोले धर्माः प्रतिपाद्य, धर्म से कभी विचलित नहीं होना, अपने धर्म पर अडिग रहना। फिर दूसरा बोले जैसे, बोले सत्यम वद, बोले जैसे, बोले धर्म क्या है, तो बोले जैसे सत्यम वद, सत्य बोलना, झूठ नहीं बोलना। धर्मम चरा, धर्म पर चलना। बोले और क्या, बोले स्वाध्याय नमना प्रमदा इत्यादि। और अपने अध्ययन के लिए कभी भी पीठ मत दिखाना, जब भी ज्ञान की बात आए और अपने ज्ञान की बात आए तो उसको पढ़ना, और पढ़ने से ही ज्ञान आता है, यही हमारा क्या है, स्वाध्याय है। अपने अध्ययन, अपने ज्ञान के लिए हमेशा पढ़ते रहना। ठीक, फिर उन्होंने देखिए अब इसमें क्या कह रहे हैं, शिष्यस्य में षष्ठी, गुरु गृहात में पंचमी विभक्ति, गृहस्थ जीवने में षष्ठी का एक वचन लगा हुआ है, प्रवेशा में प्रथमा विभक्ति लगी है, शिक्षा वसाने में सप्तमी का एक वचन, शिक्षा प्लस अवसाने, यहाँ दीर्घ संधि हो गई है, शिक्षा प्लस अवसाने, शिक्षा प्लस अवसाने, यहाँ बड़ा आ और यहाँ आ, दोनों मिलकर के बड़ा आ बन गया है, तो शिक्षा वसाने दीर्घ संधि हो गई है। ठीक, फिर इसके बाद गुरु प्रथमा विभक्ति का एक वचन लगा हुआ है, शिष्यान में द्वितीय विभक्ति, द्वितीय विभक्ति का बहुवचन, द्वितीय का बहुवचन। उपदिश्य में, उपदिश्य में उपदेश देना, गृहम माने घर को, प्रेष्यति माने घर को भेजते समय, घर को तो द्वितीय विभक्ति। प्रेषयति प्रेषयतः प्रेषयन्ति, तो यहाँ लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का रूप बना हुआ है। उपदेशेषु में सप्तमी का बहुवचन, सप्तमी विभक्ति का क्या लगा है? बहुवचन लगा है। प्रायण में तृतीय विभक्ति लगी है, क्या लगी है? तृतीय विभक्ति। और जीवनस्य में षष्ठी विभक्ति लगी हुई है, षष्ठी का एक वचन, षष्ठी का एक वचन लग गया है यहाँ। फिर धर्मा में प्रथमा का बहुवचन लग गया, प्रथमा का बहुवचन। प्रतिपाद्यन्ते, प्रतिपाद्यते, प्रतिपाद्यतः, प्रतिपाद्यन्ते, तो बहुवचनांत पद लगा हुआ है। जैसे सत्यम वद, सत्य बोलो, धर्मम चर, धर्म का आचरण करो, धर्म पर चलो, और स्वाध्यायम न यान मनः म प्रमदः प्रमाद इत्यादि इति धन आदि इत्यादि यण संधि। आगे देखेंगे, देखिए जरा अर्थ को देख लेंगे। शिक्षा संस्कारों में अक्षर आरंभ, उपनयन, वेदारंभ, केशांत और समापवर्तन संस्कार होते हैं। अक्षरारंभ में अक्षर लेखन और अंक लेखन बच्चा आरंभ करता है। उपनयन संस्कार का अर्थ गुरु के द्वारा शिष्य को अपने घर में लाना होता है। वहां शिष्य शिक्षा नियमों का पालन करते हुए अध्ययन करते हैं और तथा ब्रह्मचर्य के व्रत का पालन करते हैं। प्राचीन काल में शिष्य को ब्रह्मचारी कहा जाता था। गुरु के घर में ही शिष्य वेदारंभ करते थे। वेदों का महत्व प्राचीन शिक्षा में श्रेष्ठ माना जाता था। केशांत संस्कार में गुरु के घर में ही शिष्य का प्रथम मुंडन संस्कार होता था। इसमें गोदान मुख्य कर्म होता था। इसमें गोदान क्या होता था? मुख्य कर्म होता था और इसमें गौ का दान किया जाता था। गौ का दान किया जाता था और यही संस्कार सबसे मुख्य होता था। और इन्होंने कहा इस अतः साहित्य ग्रंथों में इसका दूसरा नाम गोदान संस्कार भी मिलता है। समापवर्तन संस्कार का उद्देश्य शिष्य का गुरु के घर से अलग होकर गृहस्थ जीवन में प्रवेश करना होता था। शिक्षा की समाप्ति पर गुरु शिष्या को उपदेश देकर भेजते थे, शिष्य को उपदेश देकर के भेजते थे। उपदेशों में प्रायः जीवन के कर्तव्यों को बताया जाता था, जैसे बोले सत्य बोलो, धर्म का आचरण करो, अपनी विद्वता पर घमंड मत करो, अपनी विद्वता अपने ज्ञान पर कभी घमंड मत करो और अपना स्वाध्याय करते रहो बस, और किसी से बोले मतलब नहीं होना चाहिए। ठीक है, आगे देखें इसके बाद के संस्कार हमारे क्या हैं, इसमें जरा देखेंगे, ये हमारा चौथे नंबर का पैराग्राफ होगा। देखें इसमें, इसमें लिखा हुआ है विवाह संस्कार पूर्वकम एवं मनुष्य वस्तुतः गृहस्थ जीवनम प्रविशति। अब यहां पर देखना आप कि उन्होंने सारे संस्कार वो क्रम से बता रहे हैं कि सबसे पहले गुरु के यहाँ जाना, गुरु से जब गुरु के यहाँ से शिक्षा प्राप्त करके अब निकलने की बात आती है तो गृह प्रवेश में जाना होता है, और गृह प्रवेश में जाना है तो उसमें क्या कहते हैं कि विवाह संस्कार पूर्वकम, विवाह संस्कार से पूर्व एवं मनुष्य या मनुष्य वस्तुतः गृहस्थ जीवनम प्राविशत। विवाह संस्कार की में जब विवाह संस्कार के पूर्व बाद में जब विवाह संस्कार हो जाएगा तो मनुष्य गृहस्थ जीवन में प्रवेश करता है। विवाह पवित्र संस्कार मतः यत्र नाना विधिदानी कर्मकांडानि भवन्ति, अर्थात कि विवाह बहुत पवित्र संस्कार है। विवाह कैसा है? बहुत पवित्र संस्कार है और ऐसा मानना है। यत्र माने जहां नाना विधिधानी बोले अनेक प्रकार के, अनेक प्रकार की विधियों से कर्म कांडानी माने कर्म कांड होता है, अनेक प्रकार की विधियों से कर्म कांड आदि पूजन के मंत्रों को बोला जाता है। तेसु बागदानम, उसमें बागदान भी होता है, बाग माने वाणी का दान भी होता है। और मंडप निर्माणम, और वहां पर वाणी वचन होते ना, वचन पांच सात पांच वचन, वही वागदानम मंडप निर्माणम, मंडप भी बनता है। और वधु गृह मतलब वधु के घर में वर पक्षस्य माने दूल्हे का पक्ष स्वागतम माने स्वागत करता है, स्वागत होता है। दूल्हे के पक्ष का क्या होता है? स्वागत होता है। कहाँ? बोले वधु के घर में, अर्थात दुल्हन के घर में। और जो दूल्हा होता है, जो बर, जो वर होता है उसका स्वागत होता है। और वर, वर वधोः परस्परम निरीक्षणम, और दूल्हा और दूल्हा और दुल्हन परस्परम आपस में निरीक्षणम माने एक दूसरे को क्या करते हैं? देखते हैं। और कन्यादानम, फिर कन्यादान होता है। अग्नि स्थापनम, अग्नि की स्थापना होती है। पाणी ग्रहण, पाणी ग्रहणम, पाणी ग्रहण संस्कार होता है। सात फेरे होते हैं। और क्या होता है? लाजा होम, लाजा होम भी होता है, जो कहीं कहीं पर उसको वो कहते हैं धान बुआई बोलते हैं, लावा वर्षाना, वो लाजा होम भी होता है, सप्तपदी सिंदूर दानम इत्यादि। ये सभी बोले सर्वत्र समा, समान रूपेण विवाह संस्कारस्य प्रायण आयोजनम भवति। समान रूप के द्वारा विवाह संस्कार का प्रायः आयोजन होता है। और क्या होता है? बोले तदनंतरम उसके बाद गर्भाधान आदय संस्कार पुनरावर्तन्ते जीवन चक्रम च भ्रमति। बोले उसके बाद गर्भाधान होता है, गर्भ में फिर बच्चे का आना होता है। विवाह संस्कार होने के बाद फिर बच्चे का गर्भ में आना होता है और संस्कार, यह संस्कार फिर से क्या होता है? बोले पुनरावर्तन्ते, वही पुनर्चक्र चालू हो जाता है और जीवन का चक्र चा भ्रमति। इस प्रकार जीवन चलता है कि बच्चा जन्म लेगा, धीरे धीरे पढ़ेगा लिखेगा, विवाह संस्कार होगा, विवाह संस्कार के बाद फिर उसके द्वारा एक बच्चे का जन्म होगा, फिर उसके द्वारा एक बच्चे का जन्म। ये जीवन का बोले इसी प्रकार से क्या चलता है? बोले चक्र चलता है। मरणांद अनंतरम, मरणाद आदनंतरम अंत्येष्टि संस्कार अनुष्ठीयते। और मरने के बाद क्या होता है? बोले अंत्येष्टि संस्कार, बोले दहन होता है, जो शमशान में जाकर के लगा दी जाती है तीली और जलाया जाता है, वही कहलाता है अंत्येष्टि संस्कार। आत्मदाह होता है, अनुष्ठा अनुष्ठीयते। आत्मदाह का मतलब तो स्वयं से जलना होता है, अंत्येष्टि संस्कार होता है और अनुष्ठीयते उसका अनुष्ठान भी होता है। कहीं तीन तेरह तेरहवीं होती है ना, तेरहवीं होती है, उसका श्राद्ध वगैरह होती है। एवं भारतीय जीवन दर्शनस्य महत्वपूर्णम उपदानम संस्कारा इति इति। तो बोले इस प्रकार से बोले भारतीय जीवन के दर्शन का ये सबसे महत्वपूर्ण उपदान संस्कार भी होता है, उपादानम संस्कार ये होता है। ये जीवन है, यही जीवन है। अब देखना यहाँ पर उन्होंने क्या बोला, इसकी थोड़ी व्याकरणात्मक टिप्पणी को देख लें आप। व्याकरणात्मक टिप्पणी में उन्होंने क्या कहा है, विवाह संस्कार पूर्वकम एवं। तो यहाँ पर तो कोई विभक्ति नहीं है, मनुष्य में प्रथमा विभक्ति, वस्तुतः में भी विसर्ग संधि और गृहस्थ जीवन में कोई द्वितीय विभक्ति। प्राविशति प्राविशतः प्रविशंति, तो लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का रूप लगा है प्रा उपसर्ग पूर्वक। विवाह में प्रथमा विभक्ति पवित्र संस्कार मता यत्र नाना विधानी, तो ये हमारा बहुवचन का विधाने विधानम विधाने विधानी, तो यहाँ बहुवचन पद लगा हुआ है। कर्म कांडानी में भी प्रथमा का बहुवचन, भवति भवता भवंती, तो ये भी हमारा लट लकार प्रथम पुरुष बहुवचन का रूप लगा हुआ है। तेसु में सप्तमी विभक्ति, तेसु में सप्तमी विभक्ति लगी हुई है। बाक दानम में व्यंजन संधि लगी हुई है, बाक धन दानम बाक दानम, तो गा हो गया है, तो व्यंजन संधि के अंतर जस्त संधि होती है वो लगी हुई है। मंडप परि मंडप निर्माणम, यहाँ कोई संधि नहीं है।
वधु गृह में सप्तमी का एक वचन, जैसे रामे वैसे ही गृहे, जैसे फले वैसे ही गृहे। ठीक, फिर इसके बाद वर पक्षस्य में षष्ठी विभक्ति का एक वचन लगा। क्या लगा है? वर पक्षस्य, जैसे रामस्य वैसे ही वर पक्षस्य। स्वागतम, सु सुधन आगतम स्वागतम, तो यहाँ यण संधि हो जाएगी। फिर क्या है? वर वधो, वर वधु, वर वधु, फिर यहाँ पर हो जाएगा वर वधो, तो यहाँ पर हमारी कौन सी हो जाएगी? यण संधि हो जाएगी। निरीक्षमाणम, निरीक्षमाणम, निर प्लस ईक्षमाणम कन्यादानम। ठीक, अग्नि स्थापनम, पाणी ग्रहण संस्कार, लाजा होम, सप्तपदी। अब ये तो सारे हमारे क्या है, नियम हैं, और यही हमारे जो संस्कार होते हैं उनके नाम हैं। सिंदूर दानम इति धन आदि इत्यादि, यहाँ यण संधि हो गई। समान रूपेण में तृतीय विभक्ति, सर्वधन अत्र सर्वत्र, यहाँ पर रूपेण में तृतीय विभक्ति, जैसे कमलेन, जैसे रामेण वैसे ही रूपेण। विवाह संस्कारस्य में षष्ठी विभक्ति, जैसे रामस्य वैसे संस्कार। प्रायण में तृतीय विभक्ति, आयोजनम में द्वितीय, भवति भवता भवंती में लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का रूप। फिर गर्भाधानादया, धान, गर्भाधान प्लस आदय, तो गर्भ का, गर्भ का धान होता है, गर्भाधान होता है, और फिर गर्भधारण होता है। ठीक, ये गर्भाधानादया या दीर्घ संधि। संस्कारा में प्रथमा का बहुवचन लगा हुआ है, जैसे रामा रामौ रामः संस्कारः संस्कारौ संस्काराः। पुनरावर्तन्ते, पुनः प्लस आवर्तन्ते, तो यहाँ विसर्ग संधि हो जाएगी। यहाँ पर यहाँ विसर्ग हो जाएगा, पुनः प्लस आवर्तन्ते तो पुनरावर्तन्ते। जीवन चक्रम, इसी प्रकार जीवन का चक्र, भ्रमति भ्रमता भ्रमति माने घूमता है। चक्र कैसा होता है? घूमता है। मरण, मरणाद, मरणाद अनंतरम, मरणात् प्लस अनंतरम तो मरणाद अनंतरम, यहाँ व्यंजन संधि हो गई है, जस्त संधि, व्यंजन का जस्त संधि। अंत्येष्टि संस्कार, अंत, अंत, अंत प्लस इष्टि, इष्टि संस्कार, अंत प्लस एष्टि तो अंत्येष्टि संस्कार हो गया, अंत प्लस इष्टि अंत्येष्टि संस्कार। यहाँ गुण संधि। और अनुष्ठीयते में अनुष्ठीयते, अनुष्ठीयते, अनुष्ठीयन्ते, तो ये कर्मवाचकी क्रिया हो गई। ठीक, अभारतीय जीवन दर्शनस्य में षष्ठी विभक्ति का एक वचन लगा है। महत्वपूर्णम उपादानम में द्वितीय संस्कारः इति, संस्कारः इति। ठीक, ये उन्होंने संस्कार यहाँ पर बतला दिए हैं कि ये हमारे क्या हैं, बोले संस्कार हैं। अर्थ दिया हुआ है, इस अर्थ को देखें जरा। उन्होंने क्या कहा है कि विवाह संस्कार होने के बाद ही व्यक्ति गृहस्थ जीवन आरंभ करता है। विवाह संस्कार होने के बाद ही व्यक्ति क्या करता है, गृहस्थ जीवन में प्रारंभ करता है। विवाह को पवित्र संस्कार माना गया है।
इसमें अनेक प्रकार के कर्मकांड होते हैं और उसमें वाकदान, मंडप निर्माण, वधु के घर पर घर, वर पक्ष का स्वागत, वर वधु का निरीक्षण, कन्यादान, अग्नि की स्थापना, पाणी ग्रहण संस्कार, धान के लावे से हवन और सप्तपदी, सिंदूर दान आदि। फिर बोले वैवाहिक परंपरा सभी जगह एक जैसा ही है। इसके बाद गर्भाधान संस्कार तथा अन्य संस्कार होते हैं। मृत्यु के बाद दाह संस्कार किया जाता है। इस प्रकार भारतीय जीवन दर्शन का महत्वपूर्ण स्रोत ये संस्कार है। सब जगह यही बोले इसी प्रकार का संस्कार होता है और भारतीय दर्शन हमें ये संस्कारों से क्या करवाता है, अवगत करवाता है और हमें मानव जीवन के लिए इन संस्कारों को निभाना चाहिए। यही हमारे भारतीय संस्कृति की क्या है, संस्कार है। और संस्कारों से जो बंधा होता है वो संस्कार उसके हमेशा शरीर पर, बॉडी पर, उसकी लैंग्वेज पर, हर जगह क्या है, झलकते हैं। इसीलिए व्यक्ति को संस्कारों से हीन नहीं होना चाहिए, संस्कारों में लीन होना चाहिए। ध्यान रखें। आज की क्लास हमारी यहीं तक रहेगी। बहुत जल्द हम लेकर के आएंगे आपको इसका अगला भाग। तब तक के लिए अद्भुत बैच करता है आपका स्वागत। धन्यवाद। जयतु संस्कृतम, जयतु भारतम।